Hello friends, Welcome back to Neil Creations आज हम ये बला ब्लाउज का डिजाइन बनाने जा रहे हैं जो बहुती प्यारा है और एक कलर में बनाया है मैंने इसके दोनो पार्ट्स जो हैं एक जैसे ही बनते हैं ये डिजाइन जो है बहुती उनीक है और बहुती प्यारा डिजाइन है नेट के जैसे बनता है जैसे बिल्कुल ऐसे लगता है जैसे क्रोशिया से बनाया हो और यहाँ पे मैंने क्रोशिया से इसकी आउटलाइनिंग की हुई है चारो तरफ, शोल्डर पे, नेटलाइन पे और यह नीचे भी तो चलिए स्टार्ट करते हैं यह देखे फ्रेंड्स यह मैंने इतना बना लिया है फ्रंट और बैक के पार्ट्स दोनों एक जैसे बनेंगे यह मैंने बॉर्डर बनाने के टू बाई टू का बॉर्डर बनाया है बॉर्डर बनाने के बाद सीधा मैंने डिजाइन स्टार्ट करके इतना सा बना लिया है, लेंथ मुझे इतनी ही चाहिए, ये 9 इंच के आसपास बनाई है मैंने, तो पहले मैं आपको इसका डिजाइन बनाना सिखा देती हूँ, इसका डिजाइन जो है, तीन के मल्टिपल फंदो पे चड़ता है, और दो फंदे साइड्स के लिए एक्स्ट्र मैं आपको ये थोड़े से फंदे डालके ये डिजाइन बनाना सिखा देती हूँ, इसके लिए मैंने 15 फंदे लिए हैं, प्लस 2 एक्स्ट्रा 17 टोटल फंदे लिए हैं, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, ये डिजाइन सीधी साइड से डलेगा, हम सीधी साइड में हैं, दो पूरी रोग के फंदे जो हैं दो दो बार बल देके हम यह से दो बार लपेटेंगे और सारे फंदों को ऐसे ही बुन लेंगी ऐसे करके पूरी रोग ऐसे ही कमप्लीट कर लेंगे आगे की सारी रोग दो दो बार लपेटे हुए पीछे की रोग से डिजाइन आएगा आगे की सीधी ऐसे ही जाएगे बस जस्ट हमें दो वर फंदे को बनाना है दो वार लपेटना है दागा लास्ट का फंदा सीधा बुन लेंगे अब यह जो सेकंड और फोर्थ रो है यह रोज बार वार रिपीट होंगी जैसे पहले हमने यह सेकंड रो में पहले फंदा सीधा उना फिर तीन फंदो को खोल लेंगे हम खोलने के बाद इस तरफ से ऐसे ऐसे निडल को गुसाएंगे कि और यह ऐसे ये अ बना लेंगे मृत टीन फंदो को बना लेंगे फिर से तीन फंदों को खोलने हैं फिर इस दुल को इस तरफ से ऐसे.. यह देखिए लाइट के कारना अपको दिखने ही रहा था इसलिए मैंने आफ कर दी यह देखिए यह तीसरा फंदा जो है हम पहले लेके आएंगी इस तरफ से ऐसे तीनों को इस वली निडल में ले आएंगे और एक-एक करके बना लेंगे ऐसे यह दो स्टेप्स हैं जो ध्यान देने वाले हैं इधर वी बनेगा बस यही मीन है पहले दो तीन फंदे खोल लिए फिर इस तरफ से एक बार इस तरफ से निडल को गुसाएंगे यह देखिए ऐसे फिर तीन फंदों को खोला और फिर पीछे से हम चेंज कर लेंगे इसकी साइड एक बार पीछे से चेंज करेंगे एक बार आगे से तिनों को लाइन बाइस बुन लेंगे यह दूसरी रो है हमारी यह से कंप्लीट होगी है हमारी यह वली रो अब थर्ड रो जो है हमारी फर्स्ट रो के जैसे बनेगी और हमारा डिजाइन जो है आना स्टार्ट हो गया है हमारी अब थर्ड रो है जो वैसे ही दो दो बार लपेटते हुए हम पूरी कर लेंगे यह थर्ड रो है हमारी फॉर्थ रो में थोड़ा सा चेंज होगा वो मैं आपको दुबारा से बता दूंगी कि क्या चेंज आता है उसमें कि लास्ट का फंदा हम सीधा मुल लेंगे अब आजाएं फोर्थ रो पर फोर्थ रो वी वैसे तो सेम है आपको थोड़ा सा डिफ्रेंस है जो बता दूंगी जैसे हमने तीन फंदे खोले जो हमने सेकिंड वली रो डाली थी उसमें हमने स्टार्टिंग के तीन फंदे इधर स डाली थी नीडल अब जो फोर्थ रो आगी उसमें हम पीछे से डालेंगी बस स्टार्टिंग के तीन फंदे अगर आपको समाझ आ गए तो डिजाइन बाकी एज़िटीज चलता जाएगा जैसे एक वर फिर से बता देती हूँ जैसे हमने स्टार्टिंग के तीन फंदे बुने है पहली रो में तो ऐसे बुने थी तो दूसरी में ऐसे बाकी जैसे हमने अब ऐसे डाली है पीछे से तो आगी से डालेंगे बाकी जो हमारा डिजाइन है वैसे ही चलेगा जैसे पहले चलता आ रहा था एक वर पीछे से एक वर आगे से पीछे से ले आएंगे आगे से यही मीन था बस जो बताने वला था बाकि तो इन सेकिंड रो के जैसे ही पूरी रो कम्प्लीट होगी थोड़ा से दियानifi देने वला डिजैन बहुत ज्यादा इसी है थोड़ा से दियान देने की जरूरत है बस कही गल्ती नहों जाए अगर गल्ती हो गई तो इसके चांसे हैं कि डिजैन खराब हो जाता है यह देखिए यह हमारा डिजैन यहवला बन के आना स्टार्ट हो गया है और पीछे से ऐसा दिखाई देता है आपको दिखा देती हूं पीछे से भी बन के आता है डिजाइन बहुत प्यारा है क्रोशिय जैसे लगता है तो मैंने इसकी इतनी लेंद कर ली है यह नाइन इंच के आसपास है नाइन इंच के बाद हम क्या करेंगी एक फंदा बुना दूस्रा को उपर से निकाला फिर तीस्रा बुना दूसरे को उपर से लाई ऐसे कर के जो हैं अग्य आंग बुन यह देखिए हम लास्ट में आ गए हैं आपको एक बात लास्ट में बताने वाली थी यह लास्ट के चार फंदे हम अभी तो पांचावा है इसको तो हम दोबर बना लेंगे लास्ट के 4 फंदे जो है मैं उल्टे बुलनोंगी क्योंकि इस पे नेक्स सिलाई में हमने डिक्रीजिंग करनी है डिक्रीजिंग के लिए डबल बार बनाया हुआ फंदा सेट नहीं आएगा क्योंकि वह बड़ा हो जाएगा इसलिए तो यह अब हमारी एक इधर सीधी साइड डिक्रीजिंग हो गई है सिटी में दिखाएगा तो में ओने के लिए टीन फंदे डिक्रीजिंग हूने के बाद में छिल दिखा इंगे मैं नहीं है न मुझात आपके साथ ना इनक्रीजिन कर लेए देदाने गेख़े हैं तो इसमें और व्कष सके लिए में हैं तो आपको दिखाऊँगी तो मैं ये complete कर लेती हूं तब तक ये देखिए friends ये मैंने तीन वार decreasing कर ली है एक दो तीन हमारी पांच डलेंगी total दोनों साइड मैंने तीन तीन कर ली है तीन तीन decreasing करने के बाद मैंने ये बीच के तेरा बिल्कुल सेंटर वाले तेरा फंदे हम छोड़ देंगे एक एदर मा और दोने decrease करने है इस फ़ली रू में तो अब हम क्या करेंगे अब हम हमारी रो स्टाट करते है रोस्टाट करने के बाद मैं आपको एक साड़ एक एक तो बेक्रीजिंग होगी हमारी ये देखिए ये तीन फंदे चाहेतो आप सीधे साइट से डिखरीज कर लें सीधे बु करने के बाद दो दो बार बनाते हुए हम पूरी रोको पूरी रोको नहीं सारी जहां तक मार कर लगाया है मैंने कि यह आप देखिए द्यान से यह चीज द्यान देने वली है यहां पर तो मैंने डाले थे 94 फंदे यहां पे 94 फंदे डालने के बाद क्योंकि यह डिजाइन स्टेच बहुत ज्यादा करता है तो मैंने 4 फंदे यहां पे कम कर दिये थे उसके बाद मैंने यह डिजाइन स्टार्ट किया था क्योंकि यहां पे स्टेचेवल बहुत है यह डिजाइन तो आपको बता दूँगी एक बार और कि कैसे कैसे हमने decreasing की हमने fourth decreasing side से shoulder की कर ली है अब आगे हमारा क्या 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 कैसे कैसे चलेगा मैं आपको पूरा detail में बता दूँगी फिलाल आप यहां पे देखिए बिल्कुल जहां तक मैंने marker लगाया है वहाँ तक मैंने ये दागे को 2-2 बार गुमाते हुए आ गई हूं और लास्ट का एक पंद्धा जो है हमारा उसे में सीधा ही बना लूँगी यह वाला जो सेकेंड लास्ट सेकिंड यह इसको दो बार गुमाया लास्ट का एक पंद़ा हम सीधा बना लेंगे इसको निकाल देंगे अब यहां तक तो हमारा एक शोल्डर का हो गया अब दूसरी साइड हमारा दूसरी शोल्डर का होगा तो क्या करेंगे यह पहले 13 फंदे जो है हमारे बीच वले उसको हम यह से पहले दो बना लिए 13 के जो बीच वले रखे थे एक कम किया दू तीन चार पांच चे साथ आट नो दस ग्यारा बारा और यह थर्टेन थे है जो इस लास्ट वले के उपर से हम यह थर्टेन थेरवा फंदा हमने उपर से गिरा दिया है अब हमारी बीच की डिक्रीजिंग हो गई है अब हम साइड में और डालेंगे दो डिक्रीजिंग तो जो आगी की रो रह गई है उस पर हम फिर से दो दो बार दागा लपेड़ते हुए हमारी रो कंप्लीट कर लेंगे कि डिक्रीजिंग करते वक्ता आपको इसमें ज्यादा तर हमने तीन-तीन की डिक्रीजिंग इसी तरी इसी लिए की है ताकि हमारा डिजाइन सेट चलता रहे ज्यादा कम फंदों में डिजाइन थोड़ा सा हौच पॉच हो जाता है इसलिए आप थोड़ा सा केरफुली से को बनाई है अब हमारे यह दोनों तरफ के शोल्डर जो है अलग अलग हो गए है क्योंकि बीच के यह कम हो गया है तो यह इधर हम दुबारा से दूसरा दागा लगाएंगे दूसरे शोल्डर को बनाने के लिए पहले हम इस साइड का कम्प्लीट कर लेंगे फिर मैं आपको बाद में उस वाली साइड का भी बता दूंगी क्योंकि इसके साथ तो दागाट है चाहिए लास्ट के सौरी चार फंदे जो है हम उल्टे बुनेंगे इसमें दो बरनी लपेटेंगे यह देखिए लास्ट के ज है यह दिखेजिंग हमारी तीन फंद की होगी फिर से यह इस साइड से 4 डीक्रेजिंग है हमारी 5 करनी है अभी हमने एक और करेंगे गफा humour कि दो और यह तीन कंड उतार दिये हैं तो यह मैं यहां तक यह हमारे डिजाइन कि अकॉर्डिस यहां तक जो हमारा कट हो गए यहां तक बुन लेती हूँ अगे की रों में आपको फिर से दिखाती हूं कि आगे क्या होगा यह दिखे हमारी वह वली जो फॉर्थ डिक्रीजिंग वली रो थी वह हमारी कम्क्लीट हो गई है अब इस साइड से हम क्या करेंगे इस साइट से फिर से पहला ऐसे उतारा तीन फंदे डिक्रीज करेंगे फिर से एक दो और ये तीन तीन फंदे डिक्रीज करने के बाद दागा अपनी तरफ करके वैसे ही हम सारी फंदे बुल लेंगे लास्ट तक रो हम ऐसे ही कम्प्लीट कर लेते हैं ये लास्ट के चार फंदे हमने डिक्रीजिंग के लिए छोड़ दिये हैं इन्हें हम उल्टा बुन लेंगे दो बार नहीं लपेटेंगे दागे को यह हमारी 5th decreasing आ गई है इस साइड से last decreasing है यह पहला फंद भी नबुने दूसरे को उपर से लाके जैसे हमने पहले किये हैं तीन-तीन फंदे वैसे ही इनको decrease कर देंगे और पूरी रो हम design wise हमारा जैसे चल रहा है वह मैं complete करके आपको next आगे की दिखाती हूँ यह देखिए इधर से हमारी 5th decreasing वाली line वे complete हो चुकी है इधर से अब एक और decreasing हमारी बाकी है वह हम डाल लेते हैं last तो मैं आपको इसके बाद दूसरी साइड वाले shoulder का भी थोड़ा सा बता दूंगी कि कैसे क्या करना है यह से करके हम तीन फंदे decrease कर देंगे यह थर्ड फंदा है तो जो बाकी की हमारी रो रह गया है उसमें हम हमारे यह बिता देती हूं कि कितने फंदे रह गये है complete कर लूँ यह line थोड़ी सी है बस इसमें आप last के चार फंदे जो है हमारे उनको हम ऐसे नहीं चोड़ेंगे बिना दो वर दागल पेटे क्योंकि हमारी उदर की decreasing जो है complete हो चुकी है अब हम पूरी रो complete करेंगे last का एक फंदा है जो single वार भी दागा गुमा के बनाएंगे ऐसे यह आपको count करके बता देती हूं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तीरा, चोदा, पंदा, सोला, सत्रा यह 17 फंदे हैं हमारे जो बच गए हैं हमारे पास और अब इसकी में last की जो रो है इसमें कोई decreasing नहीं करूंगी जैसे हमारा design चल रहा है वैसे complete कर लेती हूं फिर मैं आपको इदर वाली बता दूंगी फिर देखते हैं आगे यह देखे इदर की मैंने decreasing complete कर दी है हमारे यहां पर 17 फंदे रह गए हैं total हमने क्या करना है इदर भी मैं आपको decreasing बता दीती हूं थोड़ी सी कि कैसे कैसे करनी है फिर आपको यह जो 17 फंदे रह गए हैं इसके साथ हमारी 67 इंज की जो भी हमारी जितनी requirement होगी हम shoulder की length complete कर ल देते हैं यह देखे इस साइड हमारा डिजाइन जो हमारा जो start होगा ऐसे दागा पहले हम लगा लेंगे यहां पर जैसे पहले हम तीन फंदों को खोलते हैं और जिस साइड हमारे डिजाइन को जाना है वैसी ही हम बना लेंगे इस दागे को दबाते हुए बीच लगा लें कि यह से अच्छा ब्लाउस बनता है आप ट्राइब कीजेगा मैं ये वली रोग कम्प्लीट कर लेती हूं आगे की डिक्रीजिंग दिखाती हूं ये देखे आगे से इस साइड वली हमारी फिफ्ट डिक्रीजिंग है वह हम डाल लेते हैं फिर उदर वाली दो डिक्रीजिंग जो है हमारी रह गई है वह मैं आपको दिखा दूंगे कैसे हम डालेंगे ये देखे ये तीन फंदे हमने कम किये दागा अपनी तरफ करके दो दो बार लपेटते हुए मैं पूरी रोग को कम्प्लीट करूंगी लास् क्योंकि हमने डिक्रीजिंग डालनी है तो आजाएए इसके उल्टी साइड वैसे ही जैसे हमने पहले तीन तीन फंदे कम किये तीन फंदे और कम कर देंगे यहां पर कटाई है और बाकी रो जो है हमारी सारी design वाई समक्पलिट कर लेते हैं है इस साइड हमारी 5 डीक्रीजिंग हो गई हैं संपलेंगे हमारी 10 पूरी रो यहां से सीधी लेकर जाना है और अल्टी कि मैं यह बना लेती हूं लास्ट के चार फंदों तक चार फंदे हमने जस्ट उल्टे बुनने हैं दो वार नहीं गुमाना दागा हाँ कि यह रहें इसको हमएं सिंगल टई बोलेंगे यहां पर इस वाली डिक्रीजिग के बाद हमारे पास यहां पर भी 17 ए रह जाएंगे उस साइड़ ब deux इन 17 फंहों से कर लेंगे यह दिखे हमारी लास्ट प्रीजिंग हो गई है और यह डिजाइन बाली लाइन में इसकी पूरी डिटेल करती हूं यह देखे हमारी डिक्रीजिंग दोनों तरफ से पूरी हो गई है, अब आपको मैं इसका बता देती हूं, फुल के कैसे हमने क्या किया था, नीचे से मैंने 94 फंदे डाले थी, फ्रेंज, 94 फंदे डालने के वाद जब मैंने यह डिजाइन स्टाट किया, तो मैंने 5 फंदे कम किये थे, क्योंकि हमारा design 5 फंदे कम करके set आता था मैंने वैसे 90 फंदे रखने थे तो जब हमारा design में एक फंदा ज्यादा हो रहा था मैंने वो भी कम कर दिया इसलिए तो ये 89 फंदों पे हमारा ये 9 इंच का बन गया था यहां तक मैंने 9 इंच बनाया है मैं आपको दिखाऊ ये देखिए फ्रेंज ये हमने यहां तक मैंने यहां पे देखिए ये 9 इंच के आसपास आ रहा है थोड़ा बहुत कम ज्यादा हो जाता है वूल में यहां तक मैंने 8.9 इंच के आसपास आ रहा है और उसके बाद मैंने नाइन इंच बनाने के बाद मैंने तीन डिक्रीजिंग की इधर से और इधर से तीन डिक्रीजिंग करने के बाद चौथी डिक्रीजिंग के साथ मैंने ये गले के बीच में की एक बार और एक बात और कि मैंने यहां पर डिक्रीजिंग सारी हमने तीन तीन की से लिए किये हैं कहीं पर हमारा कोई दिजाइन वे होच पऊच नहीं हुआ अच्छे सी डिजाइन चलता गया और इधर से 15 फंदे गाम की इधर से भी 15 फंदे कम की बीच में जो था मैंने देखा कि कितने शोलडर के लिए हमें 17 17 फंदे ही चाहिए थे 15 फंदे डिजाइन के लिए दो-दो फं मुझे यहां पर चाहिए थी बाकी जो बीच करने से लिए सारी कम कर दिये यह सब्सक्राद 187 शुल्डर कर सेवंटें pretending और दू पर 5 ही बाकी जो अधे बागो तर behavior कम कर देंगे खाएक इसका इसutta Сब्सक्राद 30 लिए बहुत है और यह जो ब्लावज यह नेबल तक ही आता है ज्यादा लॉंग नी अच्छा लगता शॉर्ट ही अच्छा लगता है तो यह मैं इसके कितनी डिक्रीजिंग कर लूँ मैं आपको बाद में दिखाती हूँ कितनी डिक्रीजिंग की है यह दिखे फ्रेंज यह मैंने शोल्डर की लेंध कर ली है और दूसरा भी पार्ट मैंने बिल्कुल सेम बना लिया है उसकी भी डिक्रीजिंग सेम ही हुई है डिक्रीजिंग और शोल्डर की length कर ली है मैंने complete अभी इसे joint करना बताऊंगी उसे पहले मैं बता देती हूं कि यहां तक तो मैंने 20 designs डाले थे यह वली और यहां से लेके 26 और डाले हैं total मैंने 46 designs डाले हैं इसमें और अब आपको इसका joint दिखाती हूं कि joint कैसे करेंगे हम इसके आपको मैं total length भी बता देती हूं कि कितना बना है यह यहां से लेकी नीचे तक यह 17 इंच बन गया है 17 इंच के आसपास यह दिखिए तो चलिए मैं आपको इसका बता देती हूं कि कैसे आप इसे joint करोगे इसकी और इसकी दोनों की सीधी side हम अंदर करेंगे वैसे तो पहले भी मैंने अपने cardigans वले में shoulder को joint करना बताया है यह देखिए दोनों सीधी side अंदर है और दोनों में हम ऐसे सिलाई डालके जैसे नॉर्मली फंदे बनाती हैं जैसे बनाते हुए जाएंगे यह देखिए एक बना लिया फिर यह दूसरे को बना लिया पीछे वाले को इसके उपर से लाके हम छोड़ देंगे जैसे हम decreasing करते हैं ऐसे करते हुए मैं सारा यह joint कर लेती हूं दूसरी side के shoulder कर लेती हुए तो मैं आपको दिखाती हूं कि कैसे joint होता है इसका मैं यह complete कर लूँ ऐसे करके फिर आगी दिखाती हूं यह देखिए फ्रेंड्स यह ऐसे हमारा joint हो गया है यह देखिए कितना प्यारा सा और कितना नेट इसमें फिनिश आया है बिल्कुल ही नहीं पता चलत कि इसे इंस्टिचिंग का और यह इसको मैं बीच में जब इसकी बनाऊंगी बाडरूस में दे दूंगी तो दूसरी साइड में complete कर लेती हूं इसकी यह देखिए मैंने दोनों शोल्डर को अटैच कर दिया है अब मैं इसकी चारों तरफ इसकी क्रोश यहां पे भी मैं इस यह देखिए फ्रेंट्स यह हमारा ब्लाउस जो है लेडिस ब्लाउस हमने complete कर लिया है इसके यह मैंने क्रोशिया कर दिया है शोल्डर पे भी नेक लाइन पे और यह नीचे भी यह देखिए यह बहुत ही प्यारा बनके आया है यहां पे मैंने 20 रोज डाले थे डिजाइन क सकते हो इसमें मैंने 46 डाले हैं तो बनाइए और शेर कीजिए मेरे साथ अपने experience कि आपको कैसा लग रहा है और एक बात और यह दोनों तरफ से एक जैसा ही बनता है इसमें कोई changes नहीं होते बनाइए और मुझे बताइए कि कैसा रहा आपका experience और आपको कैसा लगा यह design thank you friends टूपकर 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 लगज कर देंका ले लगविंदा की बनताइए कि अपकर लगए ख़गई आपकर लगए इसमें आपकर लिए